दोस्तों भागे लक्षमी का आने वाला एपिसोड आप लोगों के लिए काफी दिल्चस्प देखने को मिलेगा जब आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से लक्षमी आकरकार रिसी की बेल कराही देती है लेकिन दोस्तों इधर मलिस का बोलती हुई नजराने वाली है कि ज़्यादा समय नहीं लक्षमी मैं तुम्हें बहुत जल्दी इस घर से बाहर फैक दूँगी जिसके बाद मैं आयूस और रिसी के फादर ये बोलते हुए नजराने वाले हैं कि इस घर से लक्षमी नहीं जाएगी क्योंकि लक्षमी ने तो हमेशा से ही इस परिवर का पू क्योंकि दोस्तों रिसी की मौम नीलम इस समय बहुत ज़दा खुस्तों नजर है आ रही है लेकिन दोस्तों वो इस समय जो कि लक्षमी को कहीं नहीं अभी भी वो कसूरवार मानती है क्योंकि दोस्तों जिस तरीका से रिसी की तारीब कर रही है मलिसका सभी के सामने उसे इन लोगों को लग रहा है कि मलिस्का ठीक है लेकिन दोस्तों मलिस्का का गिनोना चहरा भी जल्द ही लोगों के सामने आएगा क्योंकि पैंड ड्राइव आखिरकार मिल चुकी है और उस पैंड ड्राइव में बहुत कुछ फुटेज निकलना बाकी है आप लोग जानते ही हैं कि लगातार जिस तरीका से लक्षमी खोस है रिशी के लिए और वो फाल्टों चीजन पर ध्यान भी नहीं देना चाहरी क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि रिशी इस समय कितना ज़दा महरतपूर है लक्षमी के लिए साथी दोस्तों आपको कुछ बड़ी अपडेट से भी रूबारू करवाने जा रहा हूँ दोस्तों उस फूटेज में देखेगा कि किस तरीका से बलविंदर खाने में कोई चीज मिश्रण करता हुआ नजर आ रहा है वो कोई और चीज नहीं है बलकि ओ खाने में जहर मिला ज था ताकि लोगों की तवियत का खराब हो सके और लोग मर सके आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि कहानी में वाकई में एक से बढ़कर एक नए नाए टूश देखने को मिल रहे हैं क्योंकि लक्ष्मी ने बोल दिया है परिवार के आगे कि अगर रिशी को कभी भी ज दिया करें, THANK YOU